किसान अंदॉलन पर सुप्रिंग कोट में सुनवाई है आज किसानों की मोद्धे पर सुप्रिंग कोट में सुनवाई दोपार बारा बजे सुप्रिंग कोट में होगी सुनवाई चीस जस्टिस ऐसे बोबड़े की अगवाई में होगी सुनवाई 15 जनवरी को सरकार किसानों की बीच पिर से वाखता होनी है आठवे दौर की बाचीत में भी नहीं निकला कोई हल आज किसान अंदौरन का 47 वा दिन है किसान अंदौरन पर देश की सर्वोच्च अदालत यानि सुप्रिंग कोट में सुनवाई होनी आज किसान अपनी मागों को लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं बौर्डर्स पर डटे हुए हैं दोपैर 12 बजे सुप्रिंग कोट में सुनवाई होगी चीज़ जस्टिस ऐसे बोबड़े की अगुवाई में सुनवाई होने वाली है 12 बचे सुनवाई शुरू हो जाएगी 15 जनवरी को सरकार और किसानों की बीश में फिर से वारता होनी है आठवे दौर की भी वारता वेफर रही कोई हल नहीं निकला बे नतीजा रही ऐसे में जो है अब सुप्रिंग कोट में ये मामला पहुँच गया है 47 हुआ दिन है आज किसानों की अंदॉलन का किसान लगातार अपनी मागों पर डटे हुए किसानों का कहना जब तक इस काले कानून को वापस नहीं ले लिया जाता तब तक इसी तरह मांदॉलन जारी रखेंगे किसान अंदॉलन पर देश की सरवोच अदालत सुप्रिंग कोट में सुनुआ होनी आज 12 बजे सुनुआ हो जाएगी किसान अपने अंदॉलन को लेकर डटे हुए है उनका क्याना है कि जब तक कानून को वापस नहीं लिया जाता इसी तरह प्रेजर्शन जारी रहेगा ठेटों ते ठंड है लगाता ठंड बरती जारी है कोरूना का भी खात्रा है बाउजद इसके किसान उने कहा है कि आरपार की लड़ाई है हम इसी तरह यह आप डटे रहेंगे जब तक हमारी मागे नहीं माननी जाती है आट में दौर की भी बात बेविफल रही बतादे की विफल नहीं रही और आज किसान उनक्या अंदॉरन का संतारिस्वन दिग